स्टालिश इंडियन मॉम अनु और आप सबका मैं अपने चैनल पर स्वागित करती हूँ और आज का इस वीडियो जो रहेगा वो काफे स्पेशल है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगी बचों के बारे में जिहां सारे पैरेंट्स, इस्पेशली मॉमी बहुत ही जादा और टेंशिन में रहती है कि किस तरिके से मैं अपते बचों को हेल्दी बनाऊ, इसामिना फिट रहाएगा, किस टाइम पर उनको खिलाना चाहिए, सुलाना चाहिए, खेलनी भीजना चाहिए, यानि पहुत सारी चीज़े जो हमारे दिमाग में रहती हैं उस चीज़े को मैं आज इस वीडियो में सॉल्स करूँगी और ये वीडियो आपके लिए काफे हैस्फुल रहेगा क्योंकि इसमें मैं आपको पॉइंट पर चीज़े शेयर करूँगी जो आपके अपने बच्चो और इससे पहले मैं आपके कहूँगी कि अगर मेरा अपने रिव्यूवर से आप पहली बड़ मेरा चानल देख रहे हैं तो प्लीज दू सब्सक्राइब मैं चानल बेल आइक कि और अगर अगर आपको ये वीडियो पसक्ता आता है तो मुझे लाइक सरूर तीचेएगा तो या हम उनको शुरू से ही ऐसी हैपिट डाले जो आगे जाके उनके लिए बहुत ही यूसकर बहुत ही है तो फ्रेंस जो तेरा सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि जो आपका बच्चा जो भी चीज कंसूम कर रहा है फूड में खाने में उसको आपको सबसे पहले ध्यान जो अनहेलदी डायेट है उसको आप बंद कर देज़े और घर का वेजेटेबिल्स है डैरी प्रोडेक्ट है फूट्स है ड्राइ फूट्स है मीट प्रोडेक्ट है एग से यह सब खाने के अधर दालेंगे ताकि आपके बच्चे को जो नूट्रिशिन वैल्यू है वो आप अपने बच्चों को जो सोने के हैबिट है जो sleeping habits है वो बिल्कुल proper होना चाहिए और उनके time के cos having or proper time में होना चाहिए मतलग आपका बच्चा जो है वो 7 तो 8 शो की नीम जरूर ले बढ़ाइ have, Math realism और चलिख चलिज देखवारन होती है कि हमारे बच्छेrikं मतल बच्छ में सर दोटान, प्रफें करो लेट होती है थो मांनिग में लेट उठ लेंट उठता है यह जो की एक答न नहीं है तो आप बच्चे को शुरू से हाबिट डालिए कि अरली टो बैट और अरली टो राइस I think बच्चों के पोयम में भी इसे शामिल है तो उन्हें खेर-खेर में समझाए ये पात कि आप अगर जल्दी सोगे और सुपर जल्दी उठोगे जो मौनिंगे फ्रेश एयर हैं जो फ्रेश संग्रीज है वो लोगे तो वो चीज़े आपको और हेल्दी बनाएगा तो अगर आप उनको बच्पत से ही जो सोने के हैबिट है वो प्रॉपर डालिए प्रॉपर टाइम में सोए और जो ड्यूरेशन है उनके सोने का हुपी पिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए ताकि उनका जो ब्रेन है वो प्रॉपर ली आक्टिव रहे और काम कर से सु फ्रेंस मेच अपने नेक्स पॉइंट है उसमें मैं बात करूंगे उनके स्किन केर के बारे में उनकी स्किन की केर करना बहत ज़रूरी है अगर हम चाइड़ूट से उनकी स्किन के ध्यान देंगे, उनकी केर करेंगे, तो बड़े होकर उनकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगे और उन्हें कोई भी स्किन प्रॉब्लम्स का साथना नहीं करना पड़ेगा आज करके पैरेंट्स और मॉमी काफे जादा अवेर है, उनको अवेरनेस है कि उनके फेस पे हमें क्या लगाना चाहिए, क्या ही लगाना चाहिए इसके बाद में अगर आप नहीं समझ पाते हैं तो आप उनके पीडिट्रिशन से या फिर डर्मेटोलोजिस से कंसर्ण करके उनके फेस के लिए जोबी सोप या फेस वाश आप यूस कर रहे हैं वो ले सकते हैं और जो सेकेंड पार्ट है वो है नाचुल इंग्रिडिट्स आपके घर पे ही बहुत सारी चीज़े अबिलेबल होती हैं जो आप अपके बच्चों के फेस पर अप्लाई कर सकते हैं और दूसरा सजेशन में यह दूंगे कि वीकली उनके स्किन और उनके बॉड़ी और उनक सोच लीचे कि आपको उनके फेस पे या उनके स्किन पे किसी भी तरीकी का क्यमिकल यूज नहीं करना है और जो अडल्ट क्रीम होती है जो हम बड़े लगाते हैं वो बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है तो फ्रेंस जो में नेक्स पात करूँ कि वो है उनके बालों के ब होते हैं लेकर हमें इन ट्रेक्षे के बारे में बिल्कुल ध्यानी देना है हमें से दो फ्रोसेसे जिनपे ध्यान देना है पहला है और दूसरा है वोशी हमके इस ओल को यूज करने के लिए उस पे ध्यान देना है आपको बहुत जादा कोई भी मतलब ब्राण का ओल यूज नहीं करना है, दो ओल है, एक है, ओलिव ओल जो फिग्यारो का आता है, दूसरा है कोटनेट ओल जो पैरशूट का आता है, दोनों ओल बहुत ही एच्छे होते हैं, आप उसे थोड़ा सा भुलकुना करके आपने बच्चे की बालों पर मसाज करिये, और आप जब शैंपू यूज ना करिये, माइड रेंज के जो भी शैंपू आता है, आप उन्हें यूज कर सकते हैं, अब मैं प्रिफर करूंगे कि आप हर्बल शैंपू को यूज करिये, और दूसरी चीज, अगर आपके बच्चों के बालों के स्किन हो संसिटिव है, तो उन्हें जो सूट करता है, और दूसरी चीज, अगर आप बच्चपन से हैं, उनको थोड़ा नाच्रल वे में सिखाएंगे, कि हम नाच्रल तरीके से ग्रीनिंग कर सकते हैं, जैसे कि आपको मैं आपको बतातू हूँ कि आप घर पे ही अपने बच्चों के लिए शैंपू बना सकते हैं, यूजिं बच्चों के बाल काफी अच्छे होंगे और वो नाच्रल वे में क्लीन होंगे, तो ये थे कुछ टेप्स चो आपके बच्चों के हैर्स के लिए हैं, च्वाइस आप पर हैं, आपके बच्चों को जो सूट करता है, आप वो अपलाए करिये, बिट हो सके तो क्या मीक्र से आपके बच्चों को डेली नहाने बात ये शावर लेनी के आदर डालिये, ये उनको काफी एक्टिव और एनरजेटिक रखेगा, साथ ही साथ जर्म्स और इंफेक्शन जैसी चीजों को भी दूर रखेगा, अगर आपका बच्चों बिमार है, ये ठायन बहुत जादा है, तो भी आप बात वाला प्रोसेस इसकिप मत करें, अगर डेली रूटीन में नहाएंगे, तो उनके बॉडी का जितना डर्स्ट है, जितना टॉक्सिंग है, और जितना भी जंस है, वो रिमूफ हो जाएंगे, और उनके जो बिमार पढ़ने के चांसे से वो भी कम हो आप ठंडे पाली से मत नहलाएं, थोड़ा सा पानी को गरम कर लीचे और उसके बाद उनको नहलाएं, तूसरे चेस चपी अप उनको नहला रहे हैं, तो वीक में एक बार दू बार उसमें एक चमश डिटॉल या सेमलोन आड करके भी उनको आप नहला सकते हैं, ताकि वो प अपचा नहाँ के साफ सुख्राब उसे सुलाने भीजेंगे, तो उसको नहीं भी अच्छी है, तो उसको नहीं भी अच्छी है, तो आप उनको बेरे नेक्स पॉइंट है, वो यही कि आप अपने बच्छों को हैबिट डालिए आउट ओर गेम्स खेलेंगे, अगर वो घर पर प्रेट के मुबाइल्स यूज करते हैं, वीडियो गेम्स खेलते हैं, तो आप उनको बिल्कुल स्ट्रिक्टेट कर दीजिए, और उनको बोलिए कि आप बाहर जाए और बाहर जाके गेम्स खेलें, उससे क्या होगा, उनका जो फिसिकल स्टैमिना है, वो स्ट्रॉंग ह तो आप उस टाइम पर अपने बच्चों को बहार जाहर बीजिए, और डेली उनको एक घंटे से दो घंटा खेलने की हैपिट डालें, ताकि वो फिसिकली भी बहुत स्ट्रॉंग हो, अगर हम यहां पर खेल की बात कर रहे हैं, तो पढ़ाय भी उसमें होना चाहिए, अगर हम अपने बच्चे को छोटे से ही एक घंटा, दो घंटा या थोड़े टाइम की पढ़ने के हाबिट आलेंगे, तो एक जांस टाइम पर उनको बर्डल नहीं होगा, साथे साथ वो पढ़ाय से अपडेटेड पी रहेंगे, जाहे वो पढ़लर्स हो, जाहे वो 6th या 7th क्ला है ताकि वो भी पढ़ाय को इंजॉय करें, और अगर आपने बच्चे बढ़े हैं, तो अगर वो किसी सब्चेक में बीक हैं, या किसी की हल्प लेके पढ़ना चाहते हैं, तो आप उपको इस चीज के लिए मोटिवेट करिए कि वो रोस डेली पढ़ाय करें, डेली अपना होंबग पूरा करें, ताकि वो अपने क्लास में और अपने बढ़ाय में अपडेटेट रहें, पिट में पैरन्स ये पे एक्विस्ट करूँगी, साथ ही साथ कि उन्हें ओवर बढ़ाय को इंजॉय भी कर सकें, आप ये क्लास के साथ साथ पढ़ाय की करें, एक्टिविट से ही रिस्पेक्ट करने की आदर डालिए, चाहे वो उनके पैरेंट्स हो, ग्रान पैरेंट्स हो, नेबर्स हो, फ्रेंड्स हो, बुमिन हो, बच्चा हो, उनसे छोटा ही क्यों ना हो, लेकिन रिस्पेक्ट करना अगर वो बच्पन से सीखेंगे, तो वो बड़े तक उनको वो चिस हाबिट में रहेगी लेकिन अगर वो छोटे से ही कुछ गलत वर्ट का प्रियोग कर रहे हैं तो आप उनको बिल्कुल नहीं रोकेंगे तो आगे जाके वो उनके हाबिट में आ जाएगी तो चाइड़ूट से ही उनको एक अच्छी आदर डालिए एक अच्छा बोलन करने की, रिस्पेक्ट करने की, अच्छे से बिहेव करने की यह सब आदर्ट अगर हम बच्पल से डालते हैं तो बड़े होकर वो आदर्ट बहुत जादा इन्हांस होती है और एक अच्छा रूप नेती है और सामने बाला व्यक्ति को एक अच्छा बनाती है So friends, यह है मेरे आज के कुछ पॉइंट्स जो आपके बच्चों से रिलेटेट है I hope parents और homies को बिल्कुल help करेगा वैसे बहुत सारी चीज़े हैं जो हम अपने बच्चों को सिखा सकते हैं जो उनको मना कर सकते हैं लेकिन इस वीडियो में मैं पूरा चीज़े cover नहीं कर सकती लेकिन मुझे कुछ ऐसे points लगे जो important है और हम अपने बच्चों के routine में daily उनको use कर सकते हैं उनको सिखा सकते हैं वो points मैंने आपके साथ share करिये I hope आपको यह points और यह video पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो एक छोटा सा like ज़रूर दीजेगा और प्लीज अगर आप मे अधिशय को में प्लीज इवडी आपको अ बबचस्टी से के सिर्फ ट्रइब ड्मुख।